नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल InKhabar. आपको तो पता ही होगा वेलेंटाइन डे की शुरुआत है रोज़ डे से ही होती है। सात फरवरी को रोज़ डे मनाया जाता है। इस दिन एक सच्चे दोस्त एक दूसरे को फूल देकर अपना प्यार का इजहार करते हैं। यहाँ पर प्यार से मतलब ना केवल लड़के और लड़कियों से है, बल्कि एक सच्चे दोस्त से भी है। एक दूसरे को अपने प्यार का इजहार एक फूल देकर कर सकते हैं। हालांकि इस दिन जो लोग सिंगल हैं वो बहुत ही खास मानते हैं और वह अपने प्यार का इजहार इसी दिन करना चाहते हैं। साथ ही हम यह भी जानेंगे कि अलग-अलग तरीके से लोग अलग-अलग कलर के गुलाब को देने का क्या मतलब होता है। रोज़ डे मनाने के लिए एक कहानी बताई जाती है। अगर आप रोज़ के अक्षरों को ठीक तरीके से व्यवस्थित करें तो ये बन जाता है इरोज, ई आर ओ एस, जो प्रेम के देवता और ग्रीक माइथोलॉजी बताती है कि प्रेम की देवी वीनस का भी पसंदीदा फूल गुलाब है। रोज़ डे में लाल गुलाब है खास। इस दिन लाल गुलाब को खास माना जाता है। यह उन लोगों के लिए काफ़ी खास होता है जो अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं। यह प्यार का प्रतीक है। इसके पीछे की कहानी में बताया जाता है कि मुग़ल सल्तनत के बेगम नूर जहाँ को लाल गुलाब बहुत ज़्यादा पसंद था और उनके शौहर नूर जहाँ के दिल को तवज्जो दे, देते हुए उन्हें खुश कर रखने के खातिर लाल गुलाब उन तक पहुँचाना जाता था। इसके खातिर वे अपने कमरे को जहाँ मियाँ बीवी राजी होते थे वहाँ पूरा कमरा लाल गुलाब की भीनी खुशबू से भरा होता था। इस बात को लेकर आज हम लाल गुलाब को प्रेम के प्रतीक कहते हैं। यह लाल गुलाब रोज़ डे के अधिकतर इस्तेमाल किया जाता है।
इश्क।
को दर्शाने का एक बहुत ही बढ़िया नज़रिया है। पिंक रोज़ का भी करते हैं इस्तेमाल। इस रोज़ को शेयर करके उत्साह को दर्शाया जाता है। पीला गुलाब, गहरी दोस्ती को दर्शाने के लिए पीला गुलाब का इस्तेमाल करना आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। सफ़ेद गुलाब, सफ़ेद गुलाब को लेकर यह माना जाता है कि शांति का प्रतीक है और लोग एक इस दिन इस गुलाब को शेयर करके यह दर्शाना चाहते हैं कि उनके बीच सहानुभूति कितनी भावना है। रोज़ डे मनाने की कुछ ये है कहानी। अगर आपको Video पसंद आए तो उसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।